वेलकम दोस्तों, दोस्तों अगर आप मेरी चनल पे नए हैं तो मेरी चनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में और लुट्फिकेशन बेल पे भी चलो टीक करें ताकि मेरी कोई भी वीडियो को आप मेंस ना करें हेलो फ्रेम्स, आज की वीडियो में आपको यह गेट पर्दा डिजाइन बना के बताने वाले हूँ, उससे पहले भी मैं इस गेट पर्दा का वीडियो अप्लोड की हूँ अपने चानल पे, तो आज की वीडियो में इससे बना के बताने वाली हूँ, तो आप इस वीडियो को अच्छे से जरूर देखिएगा ताकि आप इस डिजाइन को बना पाए तो आप इस डिजाइन को अच्छे से देख लिजे मैं इस वीडियो में आपको अच्छे से बना के बताने वाली हूँ तो यहां आप देख लिजे दोस्तों हमने इस तर से पटी बना लिया पटी अपने हिसाब से बना सकते हैं और यहां पर देखिए यह दो तीन चार घर और बीच में हमने पांच खर्ण छोड़ दिया है फिर चार घर हमने लिया है तो एक तरब का भी हमारा बन चुक है हम दूसरे तरब का भी आपको बना के बताएंगे देखिए एक तरब का भी इस तरह से बना है सेम इसी तरह हम दूसरे तरब का भी बनाएंगे देखिए यहां पर दस चैन ले देना है हमें और दस चैन और एक गजरा बनाएंगे जो हम उतर बनाएंगे तो हम आपको बता देंगे कैसे बना है और इसमें देखिए एक है दू, तीन, चार, फिर तेन, दू, एक इस तरह से बना हुआ है दोस्तों अगर आप मेरी चैनल पे नए है तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अगर आपको यह मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक, सेयर, कमेंट्स चरून करे अब हम इस साइट सेन वैसा ही भी बनाएंगे तो आपको बनाने में दिक्कत नहीं होगी तो चलिए अब हम इसमें बनाना स्टार्ट करते हैं इस तरह का खंड इसमें कितना घर है पहले ये देख लेंगे यहां देखे हम दो रूप पार्ट को आधा आधा करके एक पार्ट में भी बनाये थे और हम फिर इसके आधा में एक और भी बनाएंगे इस साइट बीच में हम ती चार घर छोड़ देंगे गैपिंग के लिए तो हमने डबल उनका यूज किया है आप सिंगल उनका भी यूज कर सकते हैं अपने हिसाब से तो मैंने डबल का किया है इस तरह से हम फंदा बना लेंगे उसके बाद देखें यहां पे हम यहां पे हम एक एक ही जगा से हम दो फंदा लेंगे और फिर हम दो चैनल लेंगे फिर थोरी से दूरी पे हम दूसरा खंड बनाएंगे दो फंदा लेंगे फिर दो चैनल लेंगे इस तरह करके हम चार खंड बनाएंगे तो दिखी अभी हमारा तीन खंड बना है और यह हम लास्ट चौथा खंड बनाएंगे तो देखी इस तरह से चार खंड हमारा बन गया है अब हम यहाँ पर चैनल लेंगे एक दो तीन चार पांट चेस साथ आठ नौ तस और एक एक्स्ट्रा चैनल लेके हम इसे बांध लेंगे और हम एकी जगह से इस तरह से आप 10 या 15 चैनल ले सकते हैं अपने हिसाब से एकी जगह से हम गुली की तरह निकालेंगे फंदा जगा स्थटे की जगाईcling वड़े हम T край या जगे एक्स्ट्राएबरोम से खाले का दो Зबसे एक टवाबाद मत条व हर चैनल ले से अच抗श हमें बाला कर चाम schreiben तो हमारा चारगंड बन चुका है अब हम यहाँ पर चैनल लेंगे 15 लेंगे 15 लेने के बाद हमें 15 लेने के बाद हम एक ही जगह से देखे गुल्डी की तरफ फंदा निकालेंगे आपको अपने हिसाब से जितना मुटाई रखना हूँ आठ या नौ जितना वर अपको लेना हूँ फंदा एक ही जगह से अपले सकते हैं और देखे हम इसे नीचे वाले चैन के अंदर से इस तरह से कुरुष लगाके और यह फंदा इसके अंदर से निकालके और इस दोनों फंदा को बीचो बीच करके हम इसे बाढ़ेंगे उसके बाद यहाँ पर हम चार चैन लेंगे या तेन चैन और हम एक एक्स्ट्रा चैन लेके और फिर से हम से इसी स्टेप को रिपीट करेंगे एक ही जगह से इतना गुल्ली बनाएंगे और उसे बान देंगे एसी तरह से देखि कि पीछे से इस तरह से लाके और बीचो बीच जो इसका अधा होता है कि उसके बीचों बीच general है कि तो इस तरह से करने के बाद हम फिर 15 ले लेंगे इस तरह बनाने के पाद एक तो three, 4, 5, 6, 7 इस्थर से आप 15 चैन ले लेंगे आप चार तो 20 चैन भी लेंगे आप अपने हिसाब से 15 चैन लेने के बाद हम थोरी से धूरी पर 3 घर, 1, 2, 3, 3 घर चोड़ने के बाद यह चार खंड आप छोड़ सकते हैं छोड़ने के बाद हम फिर से इसी तरह से चार खंड बनाएंगे तो देखिए आप सेम इसी तरह से हम पहला स्टेप प्रिपीट करेंगे तो देखिए पहला स्टेप हमारा इस तरह से बन गया है एक दूसरा खंड तीसरा चौथा पाचवा पांच खंड हमने बनाया है और अब हम इसे पलट लेंगे पलटने के बाद देखिए यहां पर हमारा चार खंड बना हुआ है तो हम यहां पर पहले दो चैन ले लेंगे और यहां पर देखिए इस तरह से हम बांध लेंगे यहां और हम इसमें अब चार खंड था तो हम इसमें अब तीन खंड बनाएंगे तीन गैपिंग है उसके अंदर से अब निकालेंगे तीन खंड दो चैन फिर दो फंदा फिर दो चैन तो देखिए इस तरह से यहां पर हमने फिर से पंदर चैन ले लिया और हम सेम उसी तरह का फिर से गजरा बनाएंगे जो वो गुच्छे टाइप का है इस तरह से आपको जितना मुटाई रखना हो उतना मुटाई रखें और इसको आधा करके हम इसे बांद लेंगे तो यह हमारा सिकेन स्टेप है दीखिए इस तरह से हम इसे बांद लेंगे उसके बाद हम तीन चैन लेंगे तिन चैन लेने के बाद हमें ये जो खंड हमने जो बनाया था फॉस्ट वाला दो गुच्छे के बीच में जो हमने चार चैन लिया था उसके बीचों बीच हम दो फंदाल निकालेंगे एक ही जगह से एक दो और हम फिर से तिन चैन लेंगे और एक गुच्छा बनाएंगे और फिर पंदाल चैन लेंगे हम आगे बलाएंगे तो देखे कर दो खेँ प्राइब कर दो दो खर फंदाल रवीचों प्रेखे प्राइब एक झाल को पक्रीच को दो हम दो प्राइब खिरे दो एक नो हमें प्राइब दो प्राइब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तो देखिए सेम इसी तरह से हम सेकेन स्टेप तूटल में कर लेंगे जैसे इस साइड बना हुआ सेम इसी तरह से में तो परना लेना है तो अब एक सेसे तरह से इसका ठाड़ी स्टेप क्या होता है तो थाड़ी स्टेप में देखिये क्वी रहा हुआु साइड में अब हमारा दो फंदा दो खंड घर्ट के हो जाएगा तो अब हमारा साइड में दिखिए इस तरह से दो फंदा ले लेंगे कि दो चैन दो फंदा कि और पंदरा चैन और फिर से वैसा एक उच्छा बनाएंगे झाल तो देखी इस तरह से पंद्रा चैन और एक गुच्छा बनाने के बाद हम इस साइट से दो फंदा लेंगे एक एक ही जगा से हम दो लेंगे फिर दो चैन लेंगे फिर दो चैन लेंगे उसके बाद हम फिर इस साइट वाले चैन के अंदर से हम फंदा लेंगे दो फंदा इस तरह से करके यहां पर हमारा एक खंड था अब हमारा यहां दो खंड हो गया फिर फिर इसके बाद वाले step में आएंगे तो इसमें हमारा तीन खंड हो जाएगा और side वारा घटके एक खंड हो जाएगा तो फिर यहाँ पर हम दो तीन चैनल लेके एक गुच्छा बना लेंगे और उसके बाद हम फिर से 15 चैनल लेंगे और अगले घर से हम इसे step को हम total follow करेंगे तो देखें आप कBoĭ जो सकतने कैसे हाइभत productive खंड हमारा तीन आप पर Πरहिए Azनसी । कि भ्ल मठसरे दोस्ता में तो फिर अगले खंड हो जтов, हमेगे आप हमप दो को sisा two Oh कि अ cेमें आप हम झाने कर को दोता हम ऽृग 3 तो देखें इस्टे पुरा हो चुका है हमारा अब हम इसमें क्या करेंगे यहां पर पहले तो तीन था दो है अब हमारा यहां पर कितना घर बन जाएगा एक तो इसमें से पहले हम दबल फंदा लेके एक खंड बना लेते हैं तो इस तरह से साड में घटके चार तीन दो एक इस तरह से बन गया उसके बाद यहां पर हम 15 चैन लेंगे 15 चन देने के बाद हम यहाँ पर गुच्छा बनाएंगे उसकी बाद देखिए गुच्छा बनाने के बाद हम इस सैट से दो फंदा लेंगे यहाँ पर हमारा तीन खंड बनेगा फिर दो चल लेंगे इसी तरह करके यहाँ पर हम तीनों खंड से दो दो फंदा निकाल लेंगे तो यहाँ पर हमारा तीन खंड बन जागा एक दो तीन इसके बाद यहाँ पर हम तिन चैन ले लेंगे और फिर से एक गुच्छा बनाएंगे और इसे बांत लेंगे आधा अधा करके यह ध्यान से सीखना है आपको अगर नहीं आता है तो आप बार बार रिपीट करके इसे देखे और ट्राइ करें आपको जरूर बनाने आ जाएगा फिर यहाँ पर हम पंद्रचैन लेंगे पंद्रचैन लेने के बाद हमें क्या करना है यहाँ पर हमारा कितना घर घटके आ चुका है एक घर घटके आ चुका है तो यहाँ पर हमें एक ले लेंगे सेम इसे स्टेप को हम टोटल में फॉलो करेंगे तो देखें क्यास को यहाँ ले इसे सुर्चैन लेखवास करना हमें इसे लेकिन बाद हमें आ चुका हमें उन्टसी तो यह भेचे घिए Bruce वहाँ लेंगे उन hamburger Ministries के आ के लेंगे ए इसनै तो रहें मलाब़ हमें वहाँ sे明़ rocky झाल झाल इसको हम टॉटल में सेम इसी स्टिप को फ achievements करेंगे तो चलिए अब हमारा नेक्स स्टिप देखते हैं हमने ये टॉटल complete कर लिया है तो इसका अगला स्टिप क्या है वो हम देख लेते हैं साइड में तो अब हमारा एक घर आ चुका है तो अब हमी क्या करना है तो जैसे ही इस साइड में हमारा एक घर आ जाए हम इसे कट कर लेंगे, देखें यहाँ पर तीन और पीछ में एक, तो जैसे ही हमारा एक आ जाए उस घर को हम छोड़ देंगे, तो यहाँ पर हम इसे पहले बांद लेते हैं अच्छे से, फिर इसे हम cut लगा लेंगे cut कर लेंगे अब हम क्या करेंगे जिसमें हमारा side में है उसे हम छोड़ देंगे और जो अगला घर है जिसमें तीन खंड हमने बनाया था अब वहां से हमारा नया घर स्टार्ट हीगा तो देखिए इसमें side में तो यह हट चुका है अब यहां पर हमारा चार फंदा बनेगा एक इस side दो तिन चार तो हम यहां पर चार फंदा बनाएंगे चार फंदा बनाएंगे और उसके बाद कहां से मारा जैसे हम फॉस्ट शुरू में जो step किया था वही step होगा तो पहरे आप असाने से इससे देखिए अराम से जो बनाएंगे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो यहां पर एक गुच्छा फिर तिन चार चैन फिर एक गुच्छा और फिर पंदरा चैन जैसे हमने शुरू में न्यू घर जब बनाया था तो जो हमने जैसे स्टेप फॉलो किया था सिम वही अब यहां फिर से स्टार्ट होगा तो यहां पर हमने पंदरा चैन एक गुच्छा फिर 3-4 चैन, फिर 1 गुझा, फिर 15 चैन लेंगे देख़ें 15 चैन लेने के बाद हमें क्या करना है ये नेक्स्ट घर है तो देख़ें यहाँ पर तो एक घर हो चुका तौल हमसे छोड़ देंगे ओर यहाँ पर तीन है तो अब हम इसमें इसे जोईन करेंगे और इसमें अब हम चार खंड बनाएंगे तो अगला जो step हमारा है यही है हमें नया घर बनाते जोई जाना है और जिसमें तीन खंड है उसमें हम चार खंड बनाएंगे इसमें अब हम वह step नहीं follow करेंगे तो आप इसे अच्छे से देखें से मोह हिस्टर को रिपीट करेंगे तो देखें तो यह इसी तरह से यहां बनाना है देखें इसमें चार कर लेना है बीच में जहां एक हो चुका उस खंड को हम छोड़ देंगे और नया खंड हम फिर से यहां बनाएंगे तो हमारा इसी तरह से दूनों तरफ से घर घरता हुआ चला जाएगा और इस तरह से करके लास्ट में हम एक घर पे पहुंच जाएंगे जैसे आप यहां देख रहे हैं अच्छे से देखे चार तीन दो एक घट के हो गया है और यहां पे एक दो तीन इस साट जैसे बना होगा है आप देख सकते हैं इसी तरह से हमें टूटल बनाते हुए जाना है जैसे ही हमारा फिर से ये वाला एक घर पे पहुँच जाएगा हम फिर से उस घर को छोड़ देंगे तो देखें ये हमारा हो चुका है ये स्टेप पूरा तो अगला स्टेप देख लेते हैं अगला स्टेप में हमें क्या करना है तीन खैन, पंद्रह चैन और फिर से एक गुच्छा बनाना है में तीन खैन, पंद्रह चैन और फिर से एक गुच्छा बनाना है गुच्छा बनाने के बाद यह दोनों गुच्छा जैसे हमने सुरू में एक से स्टार्ट किया था सेम अब फिर यहां से फिर हमें एक ही जगह से दो फंदार लेंगे और यहां पर हमारा एक खन बन लिया उसके बाद हम फिर से एक गुच्छा बनाएंगे और फिर से पंद्रह चैन लेंगे कि बच्छा पर लेंगे त्यात लेंगे त्यात कि अब बनाएंगे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि इसके बाद में क्या करना है और साइट से जब भी एक घर हो जा उस घर को में छोड़ देना है और से इसी तरह से में टोटल दो चार तीन दो एक तक पहुंचना है इस साइड भी हमने इसी तरह आपको इतना इस्टेफ बता दिया है तो देखिए ऐसाइट साइट में जा एक खुए में दो गर कोष़ख में इस तरह से और फिर ने जाएगा कर दो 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 कर तो देखिए इस तरह से हमारा दो भी बन के पुरी तरह से रेडी हो चुका है अब हम इसमें क्या करेंगे अब हम इसमें लरी बनाएंगे तो लरी कैसे बनाना देखिए इसमें जिस तरह से बना हुआ है हर एक खंड से दो-दो लरी हम गिराएंगे तो लरी कैसे बना हुआ व कर दो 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 झाल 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 तो इस तरह से ये बन के तयार हुआ है तो देख लिजिए अच्छे से इस गेट परदा डिसाइन को मैंने अच्छे से आपको इसमें बताया है और अगर आप मेरी चानल पे रिगलर वीडियो देखते हैं तो हमें कमेंस जरूर करें कि आपको ये परदा कैसा लगा और इसे बनाने का तरीका आप सीख पाए या नहीं सीख पाए अच्छे से देख लिजे और अगर आप ये डिसाइन बनाये तो आप हमें मैसेज भी जरूर करें तो दोस्तों पर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में निजसाइन के साथ तक तक के लिए थान्स पर वाचिए झाल करें… झाल कोल वाच दो हमें च्पशपप्पश이 ने में चल चो से पते हैं ओक me झालолж रहा हमें और रहा हमें ने प्र वाभर